Hello everyone, welcome to A to Z classes. A to Z classes के इस चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं अक्षय चौबे और आज जानकारी मिलने वाली है आप लोगों की झारखंड के नए लोगों की, ठीक है। तो झारखंड का नया राज्य चिन्ह जो है इसके बारे में आज आप लोगों को जानकारी देने वाला हूं। आपको बता दूं स्टूडेंट्स, 14 अगस्त, ठीक है, 14 अगस्त 2020, ठीक है, 14 अगस्त 2020 को रांची के आर्यभट्ट सभागार में झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह, जो कि अभी आप लोगों को थोड़ी ही देर में स्क्रीन पर दिखाई देगी, उसका अनावरण किया गया। यह प्रतीक चिन्ह 15 अगस्त, ठीक है, 14 अगस्त को क्या किया गया, अनावरण किया गया और 15 अगस्त 2020 से, ठीक है, 15 अगस्त 2020 से इस चिन्ह को प्रभाव में लाया गया, ठीक है। तो आज हम लोग इस चिन्ह के बारे में संपूर्ण जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं स्टूडेंट्स, और पूरी जानकारी आपको आज मिलने वाली है, ठीक है। और इस चिन्ह से जो भी आपके प्रतियोगिता परीक्षा में जो प्रश्न बनने वाले हैं उन सभी के बारे में आपको विस्तृत जानकारी भी दी जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पहले जो इसका जो चिन्ह था राज्य का, झारखंड राज्य का, वो कुछ अलग था और अब नया जो है वो इस प्रकार से। प्रतीक चिन्ह का विन्यास जो है चक्राकार है, यानी वृत्ताकार है। आप सर्कल में आप इसको देख सकते हैं, ये पूरी सर्कल बनी हुई है और ये पूरा जो चिन्ह है एक सर्कल पर है, ठीक है, पूरा सर्कल है, गोल है। राज्य की ये प्रगति का प्रतीक है। आपको पूछा जा सकता है ये सवाल कि जो झारखंड राज्य का राज्य चिन्ह है वो किस चीज़ का प्रतीक माना गया है, तो राज्य की प्रगति यानी राज्य का डेवलपमेंट, ठीक है, प्रगति का इसका प्रतीक माना गया है राज्य का। आपको बता दें प्रतीक चिन्ह में वृत्ताकार खंड को हरा रंग का प्रयोग किया गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो गोल गोल आपको घेरा हुआ है, यानी ये सर्कल्स जो आपके बने हुए हैं, ये देखिए पूरी जो सर्कल है यहाँ पे वो ग्रीन कलर का सिंबल लिया गया, ग्रीन कलर का यूज किया गया है, ठीक है। तो ये ग्रीन कलर हरा रंग का प्रयोग किया गया जो झारखंड के हरी भरी धरती एवं वन संपदा को मतलब इसको सिंबलाइज कर रही है, ठीक है। यानी पूरी तरह से झारखंड की हरी भरी धरती जो है, झारखंड चारों तरफ से हरा भरा है, चारों तरफ से झाड़ जंगल से घिरा हुआ झारखंड है, पता ही आप लोगों को। और इसके राज्य का जो वन संपदा है इसको प्रतिबिंबित करती है, यानी इसकी इमेज को यहाँ पर कहीं न कहीं दिखाने के प्रयास किया गया है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को जानते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये logo में सबसे पहले ऊपर में वृत्ताकार खंड के बीच में, ठीक है, हिंदी में झारखंड सरकार तथा अंग्रेजी में government of government of Jharkhand, ठीक है, जो आपको यहाँ पर नजर आ रही होगी इंग्लिश वाला ऊपर में गवर्नमेंट ऑफ झारखंड, ठीक है, और हिंदी में नीचे में लिखा गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं झारखंड सरकार लिखी हुई है। आपको ये बता देते हैं यहाँ पर दोनों चीज़ें को दो डॉट पर लिखी गई, एक डॉट यहाँ पर एक डॉट यहाँ पर, यानी दो डॉट बिंदुओं के बीच में गवर्नमेंट ऑफ झारखंड और झारखंड सरकार हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसके बात करते हैं, पहला वृत्तखंड के अंदर में ये चीज़ें दी हुई है। पहला ये फर्स्ट वृत्तखंड हो गया हमारा, ठीक है, ये पहला वृत्त है जिसके अंदर में गवर्नमेंट ऑफ झारखंड या फिर झारखंड सरकार लिखी हुई है। वही मैं बात करूं अगला वृत्त जो यहाँ पर दिख रहा है ये वृत्तखंड के बारे में, यानी यहाँ पर तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरे वृत्तखंड पर 24 हाथी दिखाया गया। यहाँ पर आप देखिए ये छोटे-छोटे जो सिंबल आपको दिख रहे हैं ये हाथी के सिंबल हैं जो 24 हाथी को दिखाया गया है, ठीक है। और हाथी राज्य का ऐश्वर्य का प्रतीक होने के साथ साथ राज्य के प्रचुर प्राकृतिक, प्राकृतिक संसाधन एवं समृद्धि को दर्शाता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये भी सवाल हो सकता है प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछा जा सके कि झारखंड के जो नए राज्य चिन्ह है उसमें कितने हाथी को दिखाया गया है, तो आप बताइएगा 24 हाथी को दर्शाया गया, 24 कितना 24 हाथी को यहाँ पर दर्शाया गया है स्टूडेंट, ठीक है। अब आगे हम लोग और बढ़ते हुए चलते हैं कि यहाँ पर तीसरे वृत्तखंड यानी तीसरा वृत्तखंड आप यहाँ पर आ जाइए आप, ठीक है, कि तीसरा वृत्तखंड में क्या चीज दिखाया गया। तीसरा वृत्तखंड में यहाँ पर 24, ठीक है, यहाँ पर भी 24 आपके हाथी थे और यहाँ पर 24 पलाश के फूल को दर्शाया गया है, ठीक है। पलाश फूल का, पलाश का यहाँ पर फूल है, ये 24 है, 24 को पलाश का फूल आपको दिखाया गया है, ठीक है। पलाश का फूल राज्य के अप्राथमिक प्राकृतिक सौंदर्य का परिचय है, ठीक है। और आपको बता दें राजकीय पुष्प भी पलाश है हमारा, ठीक है, राज्य का पुष्प भी हमारे लोग का क्या माना गया है, पलाश का पुष्प है। और ये 24 यहाँ पर राजकीय जो पुष्प है हमारा पलाश, उसको यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया। और यहाँ पर राजकीय पशु का अगर मैं बात करूँ तो हमारा हाथी है, जो कि 24 हमारा हाथी दिखाया गया, 24, ठीक है, और 24 हमारा राजकीय फूल को दिखाया गया है आपके। उसके बाद हम लोग अगला वृत्त पर पहुंचते हैं जो कि चौथा नंबर वृत्त है। ये चौथा नंबर वृत्त है। चौथा नंबर वृत्त खंड के बीच में सौर चित्रकारी के 48 नर्तकों को दिखाया गया, यानी टोटल यहाँ पर करीब 48, 48 डांस स्टेप यहाँ पर दिखाए गए, ठीक है। सौर चित्रकारी जनजातियों की समृद्ध एवं सांस्कृतिक विरासत के प्रतिबिंबित करता है और जनजाति का यह सांस्कृतिक यानी कल्चर विरासत उसकी चीज़ों को यहाँ दिखाने का प्रयास किया गया। और अंतिम अगर मैं बात करूँ यहाँ पर अंतिम जो ये वृत्तखंड है इसमें साठ साठ है ना, ट्वेंटी सॉरी सिक्सटी छः जीरो साठ, ठीक है, साठ यहाँ पर सफ़ेद वृत्त का प्रयोग किया गया, साठ को यहाँ पर वृत्त का प्रयोग किया गया है। और अंतिम में बात करूँ इस जगह पर तो यहाँ पर आपको क्या नजर आएगा, यहाँ पर अंतिम चक्र में, यहाँ सॉरी अंतिम चक्र ये साठ यहाँ पे वृत्त का प्रयोग किया गया जो सफ़ेद कलर का है और राज्य चिन्ह के केंद्रीय भाग में, ठीक है, यानी यहाँ पर केंद्रीय भाग में, ठीक है, आपको अशोक स्तंभ दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है। अशोक स्तंभ भारत के उत्तम सहकारी संघवाद, इसमें राष्ट्र सॉरी इसमें झारखंड के सहभागिता एवं अद्वितीय भूमिका को रेखांकित करता है। और नीचे आपको यहाँ पर जो कि अशोक स्तंभ है उसके नीचे यहाँ पर लिखा रहता है सत्यमेव जयते, तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट्स आपको एक बार फिर से मैं रिवाइज करवा देना चाहता हूँ। सबसे पहले आपको ध्यान दे देनी है कि ये जो आपका राज्य का जो नया logo है वो करीब 14 अगस्त 2020 को रांची के आर्यभट्ट सभागार में झारखंड के राज्य चिन्ह का रूप में अनावरण किया गया था, जो कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सॉरी पंद्रह अगस्त 2020 को प्रभाव में लाया गया, ठीक है। और यह प्रगति का प्रतीक है क्योंकि ये वृत्ताकार बनाया गया है। ये logo जो है प्रगति, राज्य के प्रगति का प्रतीक माना गया है और ये वृत्ताकार रूप में है, ठीक है। इसमें सबसे पहले आपको बता दें जितने भी सर्कल्स हैं वो सारे सर्कल्स हरा रंग का है क्योंकि राज्य की हरा भरा धरती को यहाँ पे वन संपदा को यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया है। उसके बाद आपको नीचे झारखंड सरकार ऊपर में या फिर झारखंड सरकार और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा हुआ आपको नजर आएगा जो दो डॉट के बीच में है, ठीक है। दूसरे वृत्ताखंड में 24 हाथी को दर्शाया गया है, फिर 24 हाथी को दर्शाया गया है। और आपको बता दें कि राज्य का राजकीय पशु भी हाथी है और 24 हाथी के बाद 24 पलाश फूल को दिखाया गया है, ठीक है। और राज्य का यह भी राजकीय पुष्प है जो 24 है। उसके बाद हमारा 48 यानी 48, ठीक है, आपको 48 जनजातीय नृत्य को यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया। 48 यहाँ पर जनजातीय नृत्य है। और उसके बाद आपको लास्ट यानी अंतिम चक्र में, ठीक है, अंतिम जो चक्र है उसमें 60 सफेद वृत्त को दिखाने का प्रयास किया गया है और राज्य के सबसे केंद्र भाग पर अशोक स्तंभ लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा झारखंड का logo जो आप लोगों ने समझा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अगर अच्छा लगा होगा ये वीडियो तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमें दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.